Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही मजेदार और एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि जैसे कि आप जानते हैं कि बहुत ही जल्द हमारे प्यारे देश Bharat में लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी का बड़ा ही मजेदार रिएक्शन। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग और मजेदार videos लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। इससे पहले कि हम चलें न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जी जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी आपको फटाफट ही नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। बात करेंगे सबसे पहले pakistan की, और आप लोग जैसा कि जानते ही हैं कि pakistan में खैर इकोनॉमी के ऊपर काम तो कभी किया नहीं गया। हम ये ज़रूर कहते हैं कि हम जी न्यूक्लियर पावर हैं, लेकिन जाहिर है इकोनॉमी की अगर देखा जाए तो इकोनॉमिक पावर pakistan हरगिज नहीं है और ना ही आगे बढ़ने की कोई चांसेस फिलहाल दिखाई दे रहे हैं। और इसी चीज़ को देखते हुए कई बार हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनके कई वीडियो कई क्लिप जो है वो वायरल भी होते हैं, जिसमें वो कभी कभार सही लेकिन सच बोलते हुए दिखाई देते हैं और उनका साफ कहना होता है कि जी इकोनॉमी की हालत हमारे यहाँ बहुत ख़राब है और हम लोग जो हैं वो कटोरा लेके घूम रहे हैं। ये देखिए।
कशकोल ना भी लेके जाएं तो अगले कहते हैं कि कशकोल इनके बगल में है बिल्कुल। आज भी हमें कर्जों की जो, जो एक अंबार लगा हुआ पहाड़ है कर्जों का, उसको कर्जे उतार रहे हैं, कर्जे लेके हम तनख्वाहें दे रहे हैं, कर्जे लेके डेवलपमेंट कर रहे हैं। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े के दिन, लिहाजा कर्जे की चाय आपको पेश नहीं की जा रही, इसलिए कि हम सब रोज़े के।
जी हाँ, ये थे शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे थे कि कर्जा लेके ही हम सब कुछ गुजारा कर रहे हैं और कर्जा लेकर ही, चाय भी कर्जा लेकर ही पिलाई जा रही है। अब इस तरह की बातें तो बहुत अच्छी बात है, अगर शहबाज शरीफ साहब ने शुरू की हैं उनको करनी भी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम Bharat में देखते हैं तो Bharat की जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनका कहना ये है कि India की जीडीपी जो है वो बिल्कुल जी एट परसेंट तक जा, जा सकती है और जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। ये हम मानते हैं कि पूरी दुनिया में जो है एक तरह से प्रॉब्लम्स आई थी कोविड के बाद, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज हो या दूसरी कंट्रीज हो, वो ज़रूर प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। लेकिन Bharat को हमने देखा कि वो आगे की तरफ ही बढ़ता दिखाई दिया और उनकी इकोनॉमी जो है वो अब एट परसेंट जीडीपी बताई जा रही है। साथ ही उनका ये कहना है कि थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी Bharat बनने जा रहा है, तो उस बात में कोई शक शुबा नहीं रह गया है लोगों को, और लोगों का यकीन है कि ऐसा ही कुछ होने जाएगा। लेकिन उससे सीखा तो जा सकता है Bharat से, सीख तो आप अगर Bharat को, वैसे तो बहुत से लोग pakistan में अब ऐसे जो Bharat को दुश्मन नहीं मानते, लेकिन फिर भी अगर कुछ लोग मानते हैं तब भी उनको ये भी मानना पड़ेगा कि अगर आप कुछ सीख सकते हैं अपने दुश्मन से तो प्लीज सीख लीजिए। इसलिए कि बात सिर्फ आपकी पर्सनल इकोनॉमी की नहीं है, बात हो रही है मुल्क की, जो मुल्क में लोग रहते हैं, जो बेचारे परेशान हाल हैं, उनके लिए ही सही, लेकिन थोड़ी सी अकल कर लीजिए, थोड़ी सी कुछ बातें सीख लीजिए। लेकिन बातें सीखने के लिए जाहिर है कि Bharat के न्यूज़पेपर भी पढ़ने पड़ेंगे, टीवी चैनल्स को भी देखना पड़ेगा, Bharat के लोगों को भी सुनना पड़ेगा। आ, इमरान खान साहब ने क्या कुछ गुल खिलाए जब उनकी गवर्नमेंट थी? वैसे तो खैर बाकी गवर्नमेंट्स भी जो आई हैं उन्होंने कोई खास कारनामे नहीं दिए, ऐसा नहीं हम कह सकते कि नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई थी तो बहुत ज्यादा काम हुआ और सब कुछ सारे प्रोग्रेस उन्हीं के टाइम पर हुई, या जरदारी साहब या इमरान खान ने भी कई कई तरह की गलतियां की जिसमें इमरान खान अभी तक हमें फंसे हुए दिखाई दे रहे हैं। आ, उनके सिलसिले में भी मैं आपको एक, यानी इमरान खान साहब के सिलसिले में भी मैं आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाती हूँ जो कि Bharat से हमारे दोस्त और जाहिर है कि यूट्यूब भी, यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं, टीवी चैनल्स पर भी आते हैं और pakistan में अब इनको बहुत देखा और सुना जाता है। सिर्फ मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, मैं सब लोगों की बात कर रही हूँ। छोटे छोटे एरियाज जो pakistan के, चाहे वो केपी के हो, बलोचिस्तान हो, पंजाब के छोटे टाउन हो, वहां पर भी अब लोग सुनने लगे हैं, बात करने लगे हैं मेजर गौरव आर्या की। जी हाँ, लेकिन वो बता क्या रहे हैं पाकिस्तानियों को, ये सुन लीजिए।
दूसरा सवाल यह है कि वो pakistan का कौन सा लीडर था जिसने आते ही चाइना pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर बंद कर दी थी? उस लीडर का नाम बताइए, वो कौन था जिसने चाइना pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर बंद कर दी थी? और तीसरी बात, वो कौन सा लीडर था जिसके चेले चपाटों ने, जिसके चमचों ने पाकिस्तानी फौज के हेडक्वार्टर पे हमला करा, पाकिस्तानी फौज के एयर बेसेस पे हमला करा, पाकिस्तानी फौज के बहुत सीनियर कोर कमांडर लाहौर के घर पे हमला करा? वो कौन सा लीडर था?
अब ये क्वेश्चन जो है यकीनन मेजर साहब जो पूछ रहे हैं वो हमारे यहाँ लोगों को जवाब देना चाहिए, लेकिन कोई जवाब देने देता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा, कोई ऐसा दिख नहीं रहा। हमने ये ट्विटर पे भी लगाया है, बहुत से लोगों को टैग भी किया है जिसमें सरकारी लोग भी हैं, यानी कि मिनिस्टर्स भी हैं और डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज के लोग भी हैं, मीडिया भी है, बहुत सारा जो मीडिया के लोग हैं उनको भी हमने दिखाया, लेकिन कोई भी बात करने को या बात का जवाब देने को तैयार हमें दिखाई नहीं पड़ता। मगर बहरहाल ये सवाल तो उठ रहे हैं और सिर्फ मेजर साहब नहीं कर रहे, बहुत से लोग Bharat से कर रहे हैं। तो pakistan ने अगर सही होना है तो यकीनन उनको इन चीजों के ऊपर भी सोचना पड़ेगा कि कौन सी पार्टी क्या कर रही है। लेकिन ये सारी पार्टीज तो जो कर रही हैं सो कर रही हैं, लेकिन साथ साथ एजेंसी और आर्मी का जो रोल है वो भी अब किसी से ढका छुपा नहीं है, उसके ऊपर भी लोग बार बार बात कर रहे हैं और जाहिर है वो इसीलिए बात कर रहे हैं ताकि ये इदारे जो हैं, ये ये लोग जो हैं ये अपने आप को ठीक कर सकें। आखिर कब तक छुपा सकेंगे अपनी बातों को और कब तक छुप के बात कर सकेंगे, ये बात तो मुझे लगता है ज्यादा दिन चलने वाली नहीं है।
अब बहुत से लोगों को हिस्ट्री का भी पता लग गया है, जो इस वक्त लोग कर रहे हैं वो भी पता है। कहाँ कहाँ पे सिविलियन इदारों में जो है वो रिटायर्ड फौजी लग गए हैं वो भी सबको पता है, एम्बेसडर बन के जाते हैं वो भी सब जानते हैं। तो अब वक्त आ गया है इनके सिर्फ ठीक होने का। अगर ये कुछ कर सकते हैं तो सिर्फ अपने आप को ठीक कर सकते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते। इसलिए क्या पब्लिक को रोका नहीं जा सकता, पब्लिक को चुप कराया नहीं जा सकता। दो चार छह लोगों को चले उठा लेंगे, मार देंगे, कुछ भी कर देंगे, लेकिन पच्चीस छब्बीस करोड़ की आबादी का क्या करेंगे? जो अब बच्चा बच्चा यही बात कर रहा है कि हर एक को अपना काम करना चाहिए, चाहे वो फौज हो, वह फौज अपना काम करे, यानी कि सरहदों की हिफाजत और सिक्योरिटी का, और इसी तरह से पॉलिटिशियंस अपना काम करें, तभी मुल्क जो है वो सही तरीके से चल पाएगा। बात करेंगे एक बार फिर हम Bharat की और हमारे फेवरेट सनी देओल जी की। जी हाँ, सनी देओल जी जो कि सभी जानते हैं फिल्मों में काम करते हैं और बहुत ज़बरदस्त काम करते हैं। और आ, pakistan में जो pakistan के बारे में जो मूवी बनी थी यानी कि गदर, उसमें वो हमारा हैंडपंप उखाड़ के ले गए थे, जो अभी तक उन्होंने वापस ही नहीं किया। हमने बहुत बार कहा, लेकिन आ, उनको जो है उन्होंने हैंडपंप नहीं वापस किया। अब हुआ ये कि जी इलेक्शंस आ रहे हैं Bharat में और आ, सनी देओल जी जो है वो भी गुरदासपुर एक जगह है, वहां से इलेक्शन लड़ा करते हैं। इस बार बीजेपी की गवर्नमेंट यानी कि बोले तो मोदी जी की गवर्नमेंट ने सनी देओल जी को टिकट नहीं दिया। बहुत अच्छा किया, इसलिए कि जब तक ये हमारा हैंडपंप वापस नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है मोदी जी इनको दोबारा टिकट देने वाले नहीं है। बहरहाल बताया ये जा रहा है कि जी क्योंकि सनी देओल जी ने लास्ट टाइम जब वो जीते थे और उसके बाद पार्लियामेंट में पहुंचे थे, तो उसके बाद जहां से इलेक्शन लड़े थे, जीते थे, यानी गुरदासपुर, वहां जाके लोगों का हाल अहवाल नहीं पूछा। कोई पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस जैसी हरकतें उन्होंने की। यानी pakistan में भी यही होता है कि जब पॉलिटिशियन जीत जाता है, वोट ले लेता है और जीत के असेंबली में पहुंच जाता है, उसके बाद उन्हीं लोगों को नहीं पहचानता जिन्होंने उसे वोट डाले होते हैं। तो जी सनी देओल जी के बारे में भी यही कहा गया कि जी उन्होंने जाके लोगों से कुछ पूछताछ नहीं की, अपने कामों में बिजी रहे, फिर गदर टू बना डाली उन्होंने। और जिसके बाद उनको अब हुआ ये है कि जाहिर है कि पब्लिक ने शिकायत की होगी मोदी जी से, बीजेपी से कि जी ये आपने बड़ा गलत किया कि इनको टिकट दे दिया, इसलिए कि इन्होंने तो हमारा हाल अहवाल ही कोई नहीं पूछा, हमारे लिए कोई काम ही नहीं किया। क्योंकि Bharat में तो इस तरह के पॉलिटिशियन नहीं चलते कि जो पब्लिक के लिए जाएं तो सही, वोट तो ले, लेकिन काम ना करें। ज्यादातर ऐसा नहीं होता, हो सकता है कहीं कुछ होता भी हो और हर जगह एक जैसे लोग नहीं होते, लेकिन बहरहाल सनी देओल जी जो है उनके लिए कहा गया कि जी जो मैंने न्यूज़ पढ़ी उसमें यही बताया है कि जी किसी एक्टर के बजाय किसी पॉलिटिशियन को सीट दी जाए ताकि वो पब्लिक के लिए काम भी कर सकें। तो बहरहाल बहुत से एक्टर जो हैं वो India की पार्लियामेंट में मौजूद हैं और वो काम भी कर रहे हैं और पब्लिक के लिए भी काम कर रहे हैं। इसलिए ये कहना कि जी सिर्फ एक्टर होने की बेस पे उनको टिकट नहीं दिया गया, मेरे ख्याल है ऐसा सही नहीं है। मगर ये जरूर है कि वो जो कहते हैं ना कर्मा, जिस पे मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव रखती हूँ कर्मा पे, तो बिल्कुल जी ये कर्मा ही मुझे लग रहा है कि सनी देओल जी ने क्योंकि हमारा हैंडपंप वापस नहीं किया, इस वजह से इस बार उनको टिकट नहीं मिला। अगर हैंडपंप दे दिया होता तो यकीनन बहुत से पाकिस्तानियों की दुआएं लगती और इनको टिकट मिल जाता। साथ साथ।
ये भी बताती चलूं कि जी हामिद मीर साहब जो हमारे यहाँ बहुत बड़े जर्नलिस्ट माने जाते हैं, आ, बहुत लोग मानते हैं, बहुत लोग नहीं भी मानते हैं, लेकिन ये कि बहरहाल हामिद मीर साहब का एक नाम है। हामिद मीर साहब बहुत टाइम से जर्नलिज्म में हैं और काम कर रहे हैं। तो उनका कहना ये है कि जी सनी देओल के इस सनी देओल जी की इस न्यूज़ के साथ कि उनको टिकट नहीं दे रही है बीजेपी, उन्होंने जो ट्वीट लगाई है उसमें उन्होंने ये कहा कि जी जो एंटी pakistan मूवीज में काम किया करते हैं सनी देओल जी, उनको टिकट नहीं मिला। मतलब एंटी pakistan मूवीज का क्या मतलब है जी? तो एंटी pakistan मूवीज से क्या मतलब है हामिद मीर साहब का, ये तो हमें समझ नहीं आया। लेकिन ये जरूर है अगर वो गदर की बात कर रहे हैं, गदर टू की बात कर रहे हैं या बॉर्डर फिल्म की बात कर रहे हैं, तो वो मेरे ख्याल है कि वो हिस्ट्री के ऊपर मूवीज बनी हुई थी और हिस्ट्री जैसी होती है मूवी में वैसा ही दिखाया जाता है। अब अगर हामिद हामिद मीर साहब ये समझ रहे हो कि गदर टू बनाई गई या गदर बनेगी या कोई इस किस्म की मूवीज बनेगी जो 1947 को दिखाए या 1947 से पहले और बाद में या 1947 में जो जिस तरह से पार्टीशन हुई उसको दिखाया जाएगा, तो वहां पर ये दिखाएंगे कि जी लोग बड़े खुश हैं, बड़ा मजा आ रहा है कि पार्टीशन हो रही है हमारा कंट्री, यानी अगर कोई इंडियन ये सोचे कि हमारी कंट्री टूट रही है जी बड़ा मजा आ रहा है, अगर इस तरह से कोई मूवी बनाई बनाई जाएगी तो हामिद मीर साहब शायद गलती पर हैं। यकीनन उस वक्त लोगों को बहुत बुरा लगा होगा और अभी तक बुरा लगता है कि जिस किसी का भी आप कंट्री तोड़ देंगे तो उनको अच्छा तो नहीं लगेगा, चाहे उसका जो भी रीजन हो। बहरहाल मैं नहीं समझती कि सनी देओल जी जो है वो कोई एंटी pakistan मूवीज में काम करते हैं और इस तरह के जो बातें जो हामिद मीर साहब ने कही हैं, मुझे खैर अब तो हैरान होना मैंने छोड़ दिया है, क्योंकि अक्सर हामिद मीर साहब की ट्वीट्स ऐसी होती हैं कि पहले पहले तो हम लोग हैरान होते थे, हैं ये क्या बोल दिया इन्होंने, अब हम कहते हैं ठीक है बोल दिया, इनकी यही आदत है बोलने दो। तो बहरहाल उनको बोलने दें, लेकिन बहरहाल सनी देओल जी जो है वो इस बार इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे और इसके लिए यकीनन मोदी जी मेरा ख्याल है कि आपने बिल्कुल ठीक किया है, क्योंकि पहले इनको बोले हमारा हैंडपंप वापस करें, उसके बाद इनको टिकट दिएगा, उससे पहले हरगिज इनको टिकट मत दिएगा। नेक्स्ट इलेक्शन में भी ऐसे ही बैठे रहे। हाँ हैंडपंप मिल गया मैं आपको बता दूंगी, कॉल करके बता दूंगी या आके बता दूंगी। वैसे भी मैंने आपके साथ चाय पीनी है, जब आप नेक्स्ट टाइम फिर प्राइम मिनिस्टर बन के आएंगे तो मुझे पता है सबसे पहले चाय पे मुझे ही बुलाया जाएगा। तो अगर जिन लोगों को अच्छा नहीं लग रहा कि मैं Bharat आऊंगी चाय पीने मोदी जी के साथ, आ, उनको चाहिए कि वो हाजमोला की दो गोलियां खा लें, तबीयत एकदम सेट हो जाएगी।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo Kazmi जी का चुलबुला अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और ये वीडियो आपको काफी एंटरटेनिंग और मजेदार लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा, खासकर जिस तरीके से Arzoo Kazmi जी ने बात की कि इस बार सनी देओल जी को टिकट नहीं मिला, तो इसके बारे में जो भी आपके विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.